चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी tech news and let me tell you October is going to be absolutely crazy month. इतने सारे लॉन्चेस हैं, ये Tech News पूरी देखने के बाद आपको पता चल जाएगा the number of devices that are going to launch. मतलब आज जितनी सारी खबरें आई हुई हैं, सुनिए। सबसे पहले बोल दूं, टैम, टैम नहीं, सैमसंग का टैब A7 दोस्तों 28 से प्री ऑर्डर पे जा रहा है। जी हाँ, ये सस्ता वाला है। सो अगर आप टैब 7 प्लस वगैरह देखोगे तो वो महंगे हैं। A7 जो है, ए सीरीज, वो सस्ती होती है एंड 28 से जा रही है प्री ऑर्डर पे। वैसे इधर भी अनबॉक्सिंग फर्स्ट इंप्रेशन आ रहा है बहुत ही जल्दी आपके लिए। सैमसंग की तरफ से और एक खबर आ रही है दोस्तों, उनका A72 पहला फोन होगा सैमसंग का जिसमें पेंटा कैमरास, मतलब पांच कैमरास होने वाले हैं पीछे की तरफ। 64 megapixel plus 12 megapixel plus 8 megapixel plus 5 megapixel plus 5, ऐसे ही कुछ है। और आगे 32 मेगापिक्सल A72 में होने वाला है, लेकिन अभी नहीं, फर्स्ट हाफ ऑफ 2021, मतलब अगले साल स्टार्ट में आने वाला है। अब आने के बाद देखेंगे। बट पांच cameras, oh my god, telephoto है, अल्ट्रा वाइड है, मेन सेंसर है, मैक्रो है, डेप्थ सेंसर है, और क्या है दोस्तों। ऐसे अगर कोई बोलता था कि रियलमी और भी फास्ट करने वाला है उनके लॉन्चेस, और भी ज्यादा चीजें लॉन्चेस करने वाला है, मैं कहता था नहीं भाई, ऑलरेडी इतने स्पीड से वो लॉन्च कर रहे हैं। लेकिन नहीं दोस्तों, डबल ट्रिपल स्पीड होने वाला है अक्टूबर में। अक्टूबर 10 के पहले, मतलब अक्टूबर 5 से लेके अक्टूबर 10 तक दोस्तों कुछ 9 या 10 डिवाइसेस लॉन्च कर रहे हैं। बताऊं कुछ कुछ आपको, realme 7 Pro SE, ये एक स्मार्टफोन है, अभी इतने सारे फोन्स लॉन्च किए, अभी SE एक आने वाला है। उसके बाद में 55 इंच का TV लॉन्च करने वाले हैं, SLED TV, OLED जैसे होता है, PLED होता है, वैसे SLED TV, उसके बारे में भी बताऊंगा। उसके बाद में Buds Air Pro, Buds Wireless Pro, sound bar, toothbrush. सोचिए दोस्तों, मतलब इतनी सारी चीजें हैं कि पूछिए मत, और भी बहुत सारी चीजें हैं। So overall Realme is going to come up with so many devices, crazy. वैसे माधव शेठ जी ने आज ट्वीट भी किया दोस्तों इस 4K TV के बारे में, और ये S LED technology है, so it's going to be, and ये 55 इंचेस का होने वाला है एंड गुड अच्छे प्राइसिंग पे आएगा। याद रखिए दोस्तों, ये जो ओलेड टीवीज होते हैं, ओलेड या पीलेड या एसलेड, अभी ये जो नई टेक्नोलॉजी ये बात कर रहे हैं, ये महंगे होते हैं, but if Realme is going to get it, that means it is going to be at aggressive pricing. अब एक्चुअली टेक्नोलॉजी क्या है आने के बाद ही पता चलेगा, बट उन्होंने कहा है कि it is going to be great panel, let's wait for it. और दोस्तों realme UI 2.0 का Roadmap आ गया कि किस किस फोन पे आने वाला है। अगले 6-7 महीनों में सभी फोन्स पे आने वाले हैं। याद रखिए UI 2.0 जो है वो एंड्रॉइड 11 के ऊपर है। सबसे पहले X50 Pro में आएगा, उसके बाद में Realme 7 Pro, उसके बाद में Realme 6 Pro next महीना। सो बेसिकली अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में दो दो तीन तीन फोन्स पे आने वाला है, विच इज अराउंड 6 और 7 फोन्स इन 2020, और बाकी सब जैन या फेब में आएगा। एक बात मैं कहूंगा दोस्तों, रियलमी अपडेट्स रेगुलरली देता है, which really I think is a good thing.
दोस्तों आज अमेजॉन ने उनका Amazon Echo, Echo Dot, Echo Dot with clock, ऐसे तीन अलग-अलग डिवाइसेस लॉन्च किए। डिवाइसेस तो नहीं है दोस्तों, ये बेसिकली सक्सेसर है उनके पहले एको डिवाइसेस के, और अच्छा है उसका डॉल्बी साउंड वगैरह इंप्रूव किया हुआ है, बहुत सारी चीजें इंप्रूव की हुई है। साढ़े चार हजार रुपए से प्राइस चालू होती है और दस हजार तक इसकी प्राइस जाती है। अगर आ जाता है या फिर हम खरीद लेते हैं तो आपको फर्स्ट इंप्रेशन जरूर देंगे। इंटरेस्टिंग है लेकिन अलेक्सा ऑन एको। और दोस्तों इंटरेस्टिंगली आज अमेजॉन ने out of the blue announce कर दिया उनका क्लाउड गेमिंग सर्विस। जी हाँ, जैसे गूगल स्टेडिया है, माइक्रोसॉफ्ट का खुद का है, वैसे ही अमेजॉन लूना भी आ गया है। अब ये अभी यूएस में ही ओपन हुआ है, बाद में पूरे वर्ल्ड में जैसे इंडिया में भी आ जाएगा। बट इसकी प्राइस जो रखी है बहुत एग्रेसिव रखी है, डॉलर सिक्स इंट्रोडक्टरी प्राइस है पर मंथ। सीरियसली अब गेमिंग भी ना दोस्तों, गेमिंग एज अ सर्विस हो गया है। जैसे सास पास ये सब होते हैं, वैसे ही गेमिंग एज अ सर्विस गास हो गया है। वैसे दोस्तों आपको बता दूं, अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो और Tech News पहली बार सुन रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। और दोस्तों आज का जो वीडियो है अमेजिंग, हमारा सबसे जो पॉपुलर वीडियो होता है वो है upcoming smartphones for next month. जी हाँ, इसी Tech News में अपकमिंग स्मार्टफोन्स के बारे में बता दिया। Go and watch it, nearly 12 to 15 phones are launching and some of them are really really good. दोस्तों क्वालकॉम अभी अभी कल या परसों 750G उन्होंने अनाउंस कर दिया, अनाउंस तो नहीं किया कि अनाउंस करने वाले, और एक प्रोसेसर अनाउंस करने वाले हैं 775G, ये 765G का सक्सेसर होने वाला है and it is going to be on 6 nm technology, मतलब 7 nm से 6 nm पे होगा। इसका मतलब और भी पावर एफिशिएंट होगा। कहा जा रहा है कि it is going to be 40% better performance देगा ये, मतलब सीपीयू जो है 40% ज्यादा पावरफुल होगा एंड 50% ग्राफिक्स उसके इंप्रूव होने वाले हैं। Oh my God, that's a big jump. 40% and 50% is big jump. अब आने के बाद वीडियो बनाएंगे, आपको बताएंगे सब कुछ। और हाँ दोस्तों, बाय the way, अगर आपको हमारी Tech News अच्छी लगती है लाइक करना मत भूलिए, अच्छी नहीं लगती है पूरी Tech News देखिए, लेकिन कमेंट जरूर कीजिएगा एक घंटे के अंदर। You know what happens, hearts, likes, replies from me, कुछ लोगों का। दोस्तों सर्टिफिकेशन वेबसाइट के ऊपर, इनफैक्ट बीआईएस वेबसाइट के ऊपर Redmi Note 10 and 10 Pro ये हो गए हैं लिस्ट। जी हाँ, अब ऐसे कहा जा रहा है कि Mi 10T जो सितंबर 30 को लॉन्च होने वाला है वो रीनेम मतलब रीब्रांड होके इंडिया में Redmi Note 10 के नाम से आ जाएगा। और याद रखिए Mi 10T जो है ये 750G इस प्रोसेसर के ऊपर है, लेकिन कोई कह रहा है कि it is going to be Redmi Note 10 या फिर Redmi Note 10 Pro, दो फोन लॉन्च होने वाले हैं, उसमें से एक में 750G ये प्रोसेसर होगा। इसका मतलब वो 5G भी हो सकता है। Yes, because 750G is a 5G processor. तो नोट सीरीज में 5G ऑलरेडी आ गया है। That's very nice, I am very happy about it.
दोस्तों आज पोको का Poco AMA ask me anything ये हुआ और मनमोहन जी और अनुज जी दोनों भी थे, जवाब दे रहे थे जो कंज्यूमर्स थे या फिर सब्सक्राइबर्स थे उनके उनके सवाल या फिर पोको फैंस थे उनके सवालों के जवाब दे रहे थे। और उन्होंने एक बहुत अच्छी और इंटरेस्टिंग चीज कही। लोगों ने पूछा POCO F2 का क्या है यार, आप Redmi K30 Ultra को रीब्रांड करके इधर लेके आइए एज POCO F2, लेकिन उन्होंने कहा POCO F2 उससे भी अच्छा कर सकता है। जी हाँ, what does that mean? इसका मतलब POCO F2 में फ्लैगशिप लेवल के जो भी स्पेसिफिकेशंस होने वाले वो होंगे and it might be better even than Redmi K30 Ultra. So Poco F2 with flagship specifications and mid range pricing. Wow, that sound so good, isn't it? चलिए एक अच्छे डील के बारे में बोलता हूं दोस्तों। OnePlus 70 Pro जो है उनके वेबसाइट के ऊपर अब और भी सस्ते में मिल रहा है, 40,999। जी हाँ, डेबिट क्रेडिट कार्ड पे कुछ चार पांच हजार मिल रहे हैं, थ्री थाउजेंड रुपीज ऑफ है, लेकिन this exclusive on OnePlus। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जरूर जाके देखिएगा। और डिस्क्रिप्शन में बाकी के भी अच्छे अच्छे ऑफर्स और लिंक्स दिए हुए हैं, गो एंड वॉच इट। दोस्तों Tech News और ऑफर्स के बारे में हो गई है चर्चा, वक्त होता है Trakin Tech ट्रेजर हंट का। जी हाँ, कुछ दिखा आज की Tech News में इधर उधर आजू बाजू आगे पीछे अगर दिखा तो कमेंट सेक्शन में हैशटैग टीडीडीएच डालिए, टाइम स्टैम्प डालिए, स्पेसिफिकली हमें बताइए आपने क्या देखा, क्योंकि अगर आप सही हो आप जीत पाओगे पेटीएम का गिफ्ट वाउचर। और कल के हमारे पेटीएम गिफ्ट वाउचर के विनर हैं निकेश विश्वकर्मा। कांग्रेचुलेशन निकेश जी, भेजिए आपका पेटीएम का मोबाइल नंबर, हम भेज देंगे आपको आपका पेटीएम गिफ्ट वाउचर। हैशटैग टीडीडीएच के समय अच्छी Tech News कौन सी लगी ये कमेंट में डालना मत भूलिएगा, it is very very important. और दोस्तों अब वक्त होता है इस Tech News के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट का। जी हाँ, आपका नाम लेने का, हमारे सुपरस्टार्स का नाम लेने का। कल के हमारे तीन सुपरस्टार फीचर्ड कमेंटर्स हैं, Lavesh Nandini, Wanglu Wales, Mangesh Chinchole. Congratulations, lovely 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 comments दोस्तों। ऐसे ही रोज कमेंट्स करते रहिए, ऐसे ही रोज मैं आपके कमेंट्स पढ़ता रहूंगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूंगा, ऐसे ही हार्ट्स, लाइक्स, रिप्लाईज कुछ लोगों को देता रहूंगा। चलिए दोस्तों आज के हमारी Trakin Tech News episode number 840 खत्म होती है इधर ही। If you have liked it, do it right now. Yes, do it right now. Subscribe नहीं वो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में, रिमाइंड करना मेरे हाथ में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.